है गाईस क्या हाल है यह तो फिर से एक ने युटेमिस वी का स्वागत है तो आज की जो वीडियो इसमें थोड़ा सा डिफ्रेंट कुछ करने वाले हैं मेरे पास है एक रिप कोड गईस हागाइस मेरे पास है एक यह नॉर्मल लॉंचर है अगर देख सेको तो यह गईस एक ल लॉंचर है ना इस पर से एला लॉंचर देता है है स्टार्टिंग में लेकिन क्वालिटी वह ही थोड़ी सी दिक्कत करती है हमेशा है है लेकिन यह वाला थोड़ा सा मेरे को ठीक ही लगा यार ओके और हां गाईस यह जो रिप कोड है मैंने इसको चिपका दिया है डबल कर दिये तो आज हम भी वही करेंगे हमने भी ड्रैगून के लिए एक्स्ट्रा रिप कोड बना दी है एक्स्ट्रा लोंग डिक्सकोड तो देखना होगा क्या कुछ रहता है उससे क्या कुछ कर पाएगा ड्रैगून यह देखो बाई कितना लंबा हो जाता है और हां इसको अच्छे से चल जाती है ठीक है अब हीट देखेंगे भाई अच्छे से चलेगी या नहीं चलेगी तो एक्सपेरिमेंट फेल्ट हो जाएगा गईस और हां गईस आज की जो वीडियो है उसमें यह हमारा एक्सपेरिमेंट तो हो गई और आज हम आएंगे लाइव गईस बी तो मेरे पास बहुत सारे रूम कार्ड पड़े हैं तो रूम बनाके भी खेलेंगे कोई दिक्कत वाली बात है नहीं और हां गईस एक चीज़ और जो भी नया है चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर दो वीडियो को लाइक कर दो वैसे बीजय माई अभी तक आया नहीं बनाया है यह इतनी बड़ी रीप कोड़ वाला क्या यह काम करेगा और हां गईस जो भी चैनल पर नहीं है भाई चैनल को सब्सक्राइब कर दो वीडियो को लाइक कर दो हमारा जब बेड एक्स जेनरेशन आएगी उससे पहले का एम है कि 4,80,000 सब्सक्राइबर्स तक हम बो Okay guys तो देख सकते हों मिת यह दो ड्रैगुंस हैं यह द्रैगुंवी और यह ड्रैगुन एफ है तो इन दोनों को लॉंच करके देखेंगे और साथ में इनका हम spin time भी measure करेंगे और देखेंगे normal launcher से כतणा अच्छे से launch होते हैं और फिर db launcher से कतना ज़्यादा spin करते हैं फिर last में करेंगे long rip code launcher से launch और देखेंगे इस्से कितना छादा launch होंगे उससे last में करेंगे सबसे पहले हम normal lr launcher से करेंगे उसके बाद एक db launcher से करेंगे उसके बाद एक power launcher से करेंगे last में हम long rip code से करेंगे ठीक है ये कुछ scene है guys और अभी कर लेते हैं on हमारे timer को ये timer हो गया है on guys इसको रख देता हूँ मैं यहाँ पर अगर दिख रहा हो तो अभी दिखेगा हाँ ठीक है तो guys करते हैं शुरू इसको left spin करना है यार माफ ही चाहेंगे guys 3,2,1 हो जाशी ओ शिट मैं भूल गया कि मेरे LR launchers जो हैं left spin में अच्छा काम नहीं करते तो ठीक है guys मैं लिया आया हूँ एक normal rip code launcher इससे करेंगे launch सबसे पहले और देखेंगे इससे कुछ कर पाएगा या नहीं कर पाएगा हम 2 seconds प्लस कर देंगे हर एक battle में क्योंकि वहां तक पहुचने मेरे को एक से 2 seconds लगेंगे ठीक है in 3,2,1 हो जाए ओके लेट सी अभी देखते हैं भाई कितनी देर तक spin करता है यह हमारा ड्रैगून और हाँ जब तक चैनल को सब्सक्राइब करतो यार करोगे तो अच्छा लगेगा देखते हैं भाईयो 14 seconds, 15 seconds, 16 seconds मुझे नहीं लगता है यह 30 seconds कंप्लीट कर पाएगा उसके बाद हम करेंगे हमारे DB launcher से गाइस और देखेंगे DB launcher क्या कुछ कर पाता है नाइस 28 seconds हम लेते हैं 30 seconds, 30 seconds यह लोंच किया है इसने ठीक है उसके बाद हम करते हैं भी एक DB launcher से यह है मेरे पाद DB launcher इससे कड़के देखते हैं अभी और इसका देखते हैं क्या run time रहता है भाईयो माफी चाहेंगे गाइस अबै चिचा हाँ चीक है इन 3 2 1 हो जाए शिरू ओके मेरे को लगता है रिप कोड से कम स्ट्रेंथ है DB launcher की लेकिन देखना होगा वो 30 seconds चला था यह देखेंगे कितनी 20 seconds चलेगा फिर इसकी fight भी करेंगे इस वाले से मतलब इस वाले के साथ देखेंगे क्या रहता है भाईयो क्या ड्रेगून ज़्यादा ले पाएगा çaaf-saaf दिख रहेगा takiego rip code में ज़्यादा strength होती है वाईो चाहे 1 य Perica 2 से किन से पता चले लेकिन पता चल रहे है भाईो नही किन भराबर कर दिए भाई पावर लौँचर को देख लीटे है क्या कुछ रहता है पावर लौँचर के साथ में पावर लॉंचर भाई आओ चिचा देखते हैं क्या करता है यह पाई यो इन थ्री टू वण रिसेट कर लेते हैं यह फैंटम है वैसे ड्रेगुन वी जो है वो थोड़ा ज्यादा स्पिन करेगा शायद जहां तक मुझे लगता है बट यह देखेंगे अभी नाइस 15 स्काइब हो चुके हैं यह शायद थोड़ा सा 30 से जादा हो सकता है शायद 32-35 सेकंड हो सकता है शायद का किरंटी तो बिलकुल नहीं ले रहा बाई ओके शायद नहीं ओ नाइस थर्टी टू सेकंड्स सिर्फ दो सेकंड का फरक पड़ता है जाता नहीं पड़ता अलागी स्टैमिना टाइप बेबलेड होता तो ज्यादा पड़ता ओके अब बारी है हमारे रिप कोड लोंचर की इसको लेफ्ट स्पिन कर देते हैं नाइस तो वाई कितनी बड़ी जिप कोड़ इसकी थ्री टू वण हो जाए शुरू ओ भाई तूट गया यार शिट गाइस हमारा लोंचर टूट गया एक टाराई में एक टाराई में टूट गया गई बै यार मैं तो इसको बच्छे से लाया था चिपका विपका कि लेकिन जहां स चिपका है था वहां से नहीं टूटा है कहीं और से टूट गया चिचा फिर से कुछ करना पड़े गाइस एक्सपेरिमेंट फेल्ड हो गया तो बहुत ही बुरी तरह से लेकिन लेकिन अठाई सेकंड वही 30 सेकंड पर पहुचा है क्योंकि हाफ ही पावर यूज हो पाई इस चिपकाने वाले के एक्जेक्ट साइड से टूटा ही है बहुत ही बुरा लग रहा है गाइस बट कुछ कर नहीं सकते अब तो ठीक है भाई हो निराशा के साथ हमें बोलना पड़ रहा है कि इस वीडियो को हम यहीं करते हैं और यह वाला एक्सपेरिमेंट मेरे से सफल नही की बट उसका एक अच्छे से मेरे को पटर चाहिए अच्छे सी मशीन चाहिए जिससे हम उसको काट सकें ठीक है तो इस वीडियो को करते हैं यहीं पर एंड और मिलते हैं आज रात शाम को मतलब आज शाम को या रात को जो भी लगा लो जिसके हिसाब से जो भी है जो करने की शायद कर दो मैं मेरे को बता देना कि करना है या नहीं करना तो ठीक है अभी नेक्स वीडियो मिलते हैं